यदि वो अपना सिर संभाल कर रहता है, if he keeps his head on his shoulder, to keep head on the shoulder मतलब पूरे बैलेंस में रहना, सच्चाई में रहना, धरातल पर रहना, और इसका अर्थ घमंड ना करना, अपने को बड़ा ना समझना, विनम्र बने रहना, ये सब उसका अर्थ है। To keep head on the shoulder. If he keeps his head on the shoulder, if they look for him properly, a lot of distractions for a young man in this game these days. हाँ हाँ हाँ, पिताजी कहते हैं हाँ हाँ हाँ, हो सकता है वो बेस्ट हो जाए, बशर्ते वह धरातल पर रहे, बशर्ते वह सच्चाई अपनी कमजोरियों का अध्ययन करते रहे। If he keeps his head on his shoulder, keep your head on the shoulder means अपने को बांध के रखो, संभल के रहो। यदि उसकी ठीक ठाक से देख रेख हुई, if he looked after properly, इस जमाने में लॉट ऑफ डिस्ट्रैक्शंस होते हैं यंगस्टर के लिए। डिस्ट्रैक्शन मतलब जिससे ध्यान बट जाए। बहुत सारे ध्यान बटाने के जरिए हैं। आज मोबाइल क्या है, ये मैं आपसे कह रहा हूँ, ये कहानी का हिस्सा नहीं है। Mobile is a great distraction for the students of today. आज के ज़माने में मोबाइल जो है बच्चों का सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है। मोबाइल की दुनिया में बच्चे जाते हैं और मोबाइल खेलते रहते हैं और ना जाने क्या-क्या करते रहते हैं। इससे उनकी पढ़ाई में बाधा बहुत ज़्यादा है, पढ़ाई से फोकस हट गया है, कैरियर के बारे में सोचने का समय नहीं रहता, बस पूरे समय mobile. So mobile is the greatest distraction for children today. Please note this sentence of mine. Father says, yes, if he is not distracted, यदि उसका मन यहाँ वहाँ ना होए, फोकस्ड रहे, जैसा कि आजकल के यंगस्टर्स लोग के साथ समस्या है, तो वो अच्छा कर लेगा। A lot of distractions for youngsters of this game these days. जवान लोगों के लिए, यंग लोगों के लिए, इस उम्र के लोगों के लिए बहुत सारे डिस्ट्रैक्शंस हैं जो आकर्षित करते हैं, विचलित करते हैं, और यदि इस आकर्षण में चले जाएं तो यंगस्टर लोग अपने मार्ग से भटक जाएंगे। यदि ये भटके नहीं, ये मतलब कैसी, यदि ये ना भटके तो फिर ये अच्छा तो कर लेगा, हो सकता है टॉम फिनी से भी अच्छा खिलाड़ी हो जाए।
इस पर जवाब आता है he'll be all right, he is with the best team in the world. चिंता मत, वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये सब सोफी बोल रही है, वो तो बेस्ट टीम के साथ है अभी, तो बेस्ट टीम के साथ है तो निश्चित रूप से वो अच्छा करेगा, अच्छा सीखेगा। तो पिताजी कहते हैं he is very young yet. Yet मतलब अभी भी, अभी भी वो बहुत छोटा है, उम्र में बहुत छोटा है। तो उस पर सोफी कहती he is older than I am, मुझसे तो बड़ा है। Too young really for the first team. इस पर जवाब आता है लेकिन फर्स्ट टीम के लिए बहुत छोटा है। फर्स्ट टीम मतलब वहाँ पे आयरलैंड में और बड़े-बड़े क्लब्स के दो तीन लेवल की टीम होती है, A B C, top level, middle standard team and the first standard team. Lowest standard की टीम का स्टैंडर्ड भी दुनिया के बेस्ट क्लब के स्टैंडर्ड जैसा होता है, लेकिन ये जो ए स्टैंडर्ड, जो फर्स्ट स्टैंडर्ड टीम है उसमें नए खिलाड़ियों को लिया जाता है, फिर वो बहुत अच्छा करने लगते हैं तो उनको प्रमोट करके सेकंड स्टैंडर्ड टीम में और फिर बाद में तो टॉप स्टैंडर्ड टीम में आ जाते हैं। सो ये द फर्स्ट स्टैंडर्ड टीम में है, too young for the first team, बहुत छोटा है अभी, फर्स्ट टीम के लिए भी बहुत छोटा है, और फर्स्ट टीम मतलब टॉप टीम, फर्स्ट टीम के लिए बहुत छोटा है। You can't argue with this sort of ability, ऐसी क्षमता के साथ आप आर्ग्यू नहीं कर सकते, ऐसा कहना रहा। You can't argue, ability मतलब क्षमता, ऐसी क्षमता, सॉर्ट माने प्रकार, ऐसी क्षमता के लिए आप आर्ग्यू नहीं कर सकते, बहस नहीं कर सकते। और फिर सोफी आगे कहती, he is going to buy a shop, Sophie said from the table. अब सोफी कहती वो एक दुकान खरीदने वाला है, टेबल में बैठे बैठे कह रही he is going to buy a shop. Her father grimaced. ऐसा जैसे ही पिताजी ने सुना तो उनके पिताजी के चेहरे की झुर्रियां, उन्होंने चेहरा को एक तरीके से, अ, गुस्से के रूप में रखा। ग्रिमेस करना मतलब भुनभुनाना, अ, व्यथित दिखने लगना। His father grimaced. Where would you hear that? तुमने कहाँ सुना है सब? तो सोफी क्या बोलती है? He told me सो, उसने मुझे कहा है ऐसा। ये सब क्यों हो रहा है? कल्पना की उड़ान। सोफी अभी भी कल्पना की दुनिया में है।
पिताजी जब कह रहे हैं कि टॉम फिनी के फ्रेंड को मैं जानता हूँ, तो उसके बाद फिर वापस कैसी की कहानी पर आ जाती है सोफी और फिर वही बात बताती है कि अच्छा खिलाड़ी है, दुनिया का बेस्ट खिलाड़ी है, इतनी छोटी बच्ची और ये खिलाड़ी भी इतना यंग है, उसके बावजूद ये कहती है कि she is the best in the, he is the best in the world, he is with A team. तो पापा कहते हैं कि he is too young for A team, for the top team. Still she says whatever it may be, he is playing with the best team, so he will be the best in the world. ये सब you know, क्योंकि कैसी जो है वह इस लड़की का एक तरीके से हीरो है, एक तरीके से उसका नायक है। हम में से बहुत लोग देखे होंगे जो कई बच्चों को देखा होगा जो लोग किसी व्यक्ति, किसी लड़की, किसी महिला, किसी पुरुष के दीवाने हो जाते हैं। ये जो दीवानापन है वो यहाँ पे झलक रहा है। और किशोरावस्था की ये एक बहुत बड़ी बीमारी है। इस बीमारी के कारण युवा वर्ग के लोग, एडोलेसेंट लोग अपने रास्ते से भटक जाते हैं। They forget their main aim in life. पढ़ाई से विचलित हो जाते हैं, व्यथित होने लगते हैं और नायक या नायिका को पाने के लिए कुछ भी कर बैठने के लिए तैयार रहते हैं। और कई बार इसीलिए आत्महत्याएं जैसे हादसे भी हम सुनते हैं। So this story is about that. Father grimaced, जैसी लड़की ने कहा, सोफी ने कहा कि आ, वो पापा वो दुकान भी खरीदने जा रहा है। अब ये अचानक दुकान खरीदने वाली बात कहाँ से आ गई और वो भी सोफी जैसी छोटी लड़की को कैसे पता है? तो पिताजी भी बड़े व्यथित हो गए, विचलित हो गए, नाराज हो, ये सब क्या बोल रहे हो तुम, किसने कहा कि वो दुकान खरीद रहा है? इस पर सोफी बोलती, उसने मुझे कहा। ही मटर्ड समथिंग इनऑडिबल। ऐसा सुनने पर जब सोफी ने कहा कि उसने मुझे कहा ऐसा, तो पिताजी कुछ बुदबुदाने लगे। तो मटर करना मतलब कुछ बुदबुदाना जो स्पष्ट ना हो, समथिंग इनऑडिबल। इनऑडिबल मतलब जो साफ सुनाई ना दे। कुछ ऐसा उन्होंने कहा, कुछ बुदबुदाए, भुनभुनाना। तो मटर मतलब भुनभुनाना, याद रखेंगे। He is muttering some. Old age people जो वृद्ध हो जाते हैं बेचारे, बहुत लंबी उम्र हो जाती है, वो लोग कुछ ना कुछ बुदबुदाते रहते हैं। They keep muttering something और the other. क्या बुदबुदा रहे हैं? That is inaudible, वो सुनाई नहीं देता, समझ में नहीं आता। सो, जब सोफी ने कहा, उसने मुझे बताया कि दुकान खरीदेगा, father immediately muttered something and dragged himself in his chair, और कुर्सी के साथ अपने को खींच दिया, जिस कुर्सी में बैठे थे उसको खींच लिया।
ये this is another of your wild stories, ये फिर तुम एक आ, कल्पना की कहानी बना रहे हो। वाइल्ड स्टोरी मतलब कल्पना वाली कहानी जिसका कोई सिर पैर ना हो। अब देखिए वाइल्ड का मतलब क्या होता है? वाइल्ड एनिमल, जंगली, और यहाँ पे वाइल्ड स्टोरी है मतलब जंगली कहानी नहीं। कंटेक्स्ट में देखिए, हर शब्द को कंटेक्स्ट में समझना जरूरी है। आप केवल शब्द का मीनिंग जानकर ही शब्द का उपयोग करने लगे, ये गलत है। आपको मीनिंग जानना है और जो मीनिंग आपने जाना है उस मीनिंग का कंटेक्स्ट भी जानना चाहिए। अर्थात हर शब्द को मीनिंग जानने के बाद उसका वाक्य आपको पढ़ना चाहिए, वाक्य बनाना चाहिए, तब जाके आप सही शब्द का उपयोग सही जगह पर करेंगे, अन्यथा बहुत गलत हो जाएगा। I have interest in football, मुझे फुटबॉल में रुचि है। And bank gives five percent interest on this money, और बैंक पाँच परसेंट ब्याज देता है पैसे पर। यहाँ इंटरेस्ट का अर्थ देखिए ब्याज, और दूसरे इंटरेस्ट का अर्थ हो गया मनी। कंटेक्स्ट बदल गया, शब्द वही। अब आपने एक ही मीनिंग पढ़ा, इंटरेस्ट मतलब ब्याज, केवल यही एक मीनिंग मालूम है। अब आप उसका वाक्य बना रहे हैं, I have interest in studies, और यहाँ इंटरेस्ट का अर्थ आप बोलेंगे ब्याज, पढ़ाई में मुझे ब्याज, ये सब गलत हो जाता है। इसलिए इस कहानी के माध्यम से the writer want to teach you, make you understand that every word must be learned in context. किस संबंध में बोला गया है ये समझना जरूरी है। तो यहाँ पर देखिए, now father muttered something which was not clear what he said and dragged himself in his chair. Drag करना मतलब खींचना, टू ड्रैग, ड्रैग करना मतलब खींचना। टेबल को खींच दो, ड्रैग द टेबल। पेटी खींच दो, ड्रैग द पेटी। फ्रिज को खींच दो, ड्रैग द फ्रिज, वो ड्रैगिंग। और फिर उसके बाद गुस्से में बोलते हैं, this is another of your wild stories. Wild story मतलब जंगली कहानी नहीं, वाइल्ड स्टोरी मतलब फंतासी कहानी, अपनी बनी बनाई कहानी, सपनों की कहानी। ये फिर तुमने एक और एक ऊट पटांग कहानी बना दी, ये तुम्हारी अपनी एक बनी बनाई कहानी है, ऐसा पिताजी ने कहा। इतने में जॉफ क्या कहता है, ओ पापा, she met him in the arcade, ये तो उससे आर्केड में मिली है।
आपको याद है ना, जॉफ ने पूछा था सोफी से कि तुम्हारी मुलाकात कहाँ हुई, तो उसने कहा कि रॉयस में जब मैं कपड़े देख रही थी तो आर्केड में मिला। सरप्राइजिंगली वही बात यहाँ पे अब जॉफ पापा को बता रहा है सोफी के बारे में और कहता है she met him in the arcade and told him I have seen him, और उसने कहा कि मैंने देखा है। ऐसा सुनने पर पिताजी ने ताना मारा। पिताजी ने कड़वाहट से कहा, one of these days you are going to talk yourself into a load of trouble. Load मतलब वजन और लोड ऑफ ट्रबल मतलब समस्याओं का भंडार खड़ा कर दोगे, अंबार। Load of trouble, load of money, पैसे का भंडार। And this is heavily loaded, truck is heavily loaded, truck भरा हुआ है, सामान से भरा हुआ है। My house is loaded with books, मेरा घर किताबों से भरा हुआ है, लदा हुआ है, लोडेड विथ बुक्स। और यहाँ पर क्या उपयोग है? लोड ऑफ ट्रबल, ट्रबल से भर जाओगे, ट्रबल इतने सारी परेशानी आ जाएंगी कि याद रखोगे। एक आध दिन, one of these days you are going to talk yourself, एक आध दिन तुम समस्याओं में फंस जाओगे। पिताजी कहते हैं, हर फादर सेड एग्रेसिवली, गुस्से में कहते हैं। एग्रेसिव मतलब बहुत गुस्से में, एक तरीके से हमलावर जैसे होते हैं, ऐसा धन से उन्होंने जवाब दिया और बोले एक आध दिन तुम समस्या में फंस जाओगे। इसका मतलब यही हुआ, एक आध दिन तुम समस्याओं में फंस जाओगे। Joff knows it's true, don't you Joff? ऐसा सुनने पर अब सोफी जो है वो जॉफ की ओर मुड़ती है और कहती है, जॉफ तुमको मालूम है कि ये सच है? नहीं जॉफ, मालूम है ना तुमको? Joff knows it, it's true, don't you Joff? Sophie says. इस पर पिताजी क्या कहते हैं? सोफी ने जॉफ को पूछा, लेकिन जवाब आता है पिताजी का, he doesn't believe you though he would like to. वो तुम पे विश्वास नहीं करता, यद्यपि वो he would like to, यद्यपि वो विश्वास करना चाहेगा। तो पिताजी कह रहे हैं अब सोफी को, सोफी जो जॉफ को कह रही है उसको उकसा रही है कि वो बोले हाँ मैंने देखा।
तो यहाँ पर उसके पिताजी तुरंत बोलते हैं, वो तुम पे विश्वास नहीं करता, यद्यपि वो विश्वास करना चाहेगा। ये part one part of the story, the dialogue, the conversation. You see the beautiful narration that is there in this story. Right from the beginning in this story we find it's moving with conversation. बातचीत के बल पर ये कहानी आगे बढ़ रही है लगातार। And the way story is written, it looks like a picture, visual. The small, small dialogues between Derek, father, Sophie, Geoff, and even Jancy, they make beautiful story out of nothing. And the story, whole story is just out of nothing. कहानी में कुछ विशेष नहीं है, लेकिन क्या है वो यहाँ पे आपको समझना है। As I said right at the beginning, this story clearly tells you that the girl has fallen in the habit of fantasizing. कहानी में क्या है, इस कहानी में पता लग जाता है इस भाग को पढ़ते पढ़ते कि जो लड़की है सोफी, वो किसी एक कल्पना की दुनिया में चली जाती है जब तब, कल्पना की उड़ान करती है जब तब, उसकी एक अपनी अलग दुनिया है और वो किशोरावस्था में है। And she is a teenager, she is adolescent age. और इस उम्र में क्या क्या हरकतें लोग करते हैं उसका ये बड़ा एक नमूना उदाहरण है। कैसे समय बर्बाद करते हैं उसका भी एक उदाहरण है। With this now we come to the second part of the story. The table lamp cast an amber glow across her brother's bedroom wall. To cast मतलब महसूस होना। जो टेबल लैंप है, it cast an amber glow. Amber मतलब हल्के पीले रंग का चमक। जो टेबल लैंप था, अब देखिए दूसरा दृश्य है। पहला दृश्य आपने समझ लिया। Now we come to, forget the previous part, now the situation is different. जो टेबल लैंप है एक कमरे में, उसकी जो छाया है, उसकी जो लाइट है, वो दीवार पर पड़ रही है। और वो दीवार कहाँ की है? ब्रदर के बेडरूम की दीवार है, हल्का पीलापन ली हुई। And across the large poster of United first team squad, और उसके ठीक सामने क्या है? एक बहुत बड़ा पोस्टर है। किसका? यूनाइटेड क्लब, जो फुटबॉल की दुनिया के सर्वश्रेष्ठ क्लबों में से एक है, उस क्लब के खिलाड़ियों की फोटो है। And the row of coloured photographs beneath, और उस पोस्टर के नीचे बहुत सारे रंगीन फोटोग्राफ हैं। बिनीथ मतलब नीचे।
Beneath the table is my book. Table के नीचे एक किताब रखी है। I am sleeping beneath the पलंग, बिलिंग द कॉट. मैं पलंग के नीचे सो रहा हूँ। My shoes are lying beneath the rack. मेरे जूते रैक के नीचे हैं। तो बीनीथ का अर्थ समझ लीजिए। अब यहाँ पे table lamp cast an amber glow, हल्के पीले रंग लिया हुआ बेडरूम की दीवार पे रोशनी हो रही है और ठीक उसके opposite and across the large poster of United first team squad, United की जो बेस्ट टीम है उसकी टीम की फोटो है और उसके नीचे row of coloured photographs, row मतलब पंक्तियां, फोटोग्राफ रंगीन फोटोग्राफ की कई पंक्तियां हैं। Three of them of the young Irish prodigy Casey. Prodigy मतलब विलक्षण प्रतिभा वाला बच्चा, प्रोडिजी विलक्षण प्रतिभा वाला, प्रोडिजी मतलब it's a very very high level word. हम लोग 16, 17, 18 साल की उम्र में 12वीं पास करते हैं। ऐसे कुछ उदाहरण हैं जहाँ पे कुछ बच्चों ने दसवीं, 10 वर्ष की उम्र में, 11 वर्ष की उम्र में 12वीं पास कर लिया। Such children are called prodigy. ऐसे कई बच्चे हैं जो उम्र में तो बहुत कम हैं, पर बहुत बड़ी-बड़ी बातें करते हैं। बड़ी बात से मतलब विद्वत्ता की बातें, साइंस की बातें, हाँ, अंग्रेजी के हजारों लाखों शब्द की स्पेलिंग वो बता सकते हैं। ऐसे लोग कहलाते हैं प्रोडिजी। सो यहाँ पर उस तीन रो में प्रोडिजी की फोटो थी। वो प्रोडिजी कौन है? Casey. And three of them of the young Irish prodigy, three rows नहीं, तीन फोटो उसमें से आयरिश प्रोडिजी की थी जिसका नाम कैसी है। Promise you will tell no one, Sophie said. Nothing to tell is there. वो कहती है कि तुम प्रॉमिस करते हो कि किसी को नहीं बताओगे। सोफी किसको बोल रही है? जॉफ को। जॉफ कहता है nothing to tell is there, कुछ बताने के लिए कुछ है ही नहीं। Promise Joff, dad murder me. Promise करो नहीं तो डैड मार डालेंगे मुझे। ये अब कैफी कह, अ, सोफी कह रही है जॉफ को। अब देखिए दोनों के बीच में कन्वर्सेशन हो रहा है अलग कमरे में, जॉफ और जॉफ के भाई और जॉफ की बहन सोफी के बीच, अब और कोई नहीं है। और बातचीत क्या हो रही है? Promise you will tell no one, तुम किसी और को तो नहीं बताओगे। Nothing to tell is there, बताने के लिए कुछ है ही नहीं। Promise Joff, dad will murder me. Well promise करो, वादा करो कि तुम किसी को नहीं बताओगे।
Only if he thought it was true, यदि वो सोचे सच है तो। प्लीज जॉफ, जॉफ प्लीज मत बताना। क्राइस्ट सोफी, वो एक तरीके से प्रॉमिस करता है, क्राइस्ट बोलता है। क्राइस्ट मतलब जीसस क्राइस्ट के नाम से हम बोलते हैं ना, ओ यस, भगवान का नाम लेके हम नहीं बताएंगे। तो ये कहता है Christ Sophie, you are still at school, तुम अभी भी स्कूल में पढ़ रहे हो। कैसे must have string of girls, कैसे के पास तो हजारों लड़कियां होंगी। स्ट्रिंग ऑफ गर्ल्स मतलब मैनी गर्ल्स। अब देखिए बात कैसे बदल रही है और जॉफ कितनी सीरियस, बड़े बच्चों जैसी बातें करता है। जॉफ कहता है कि सोफी तुम अभी स्कूल में पढ़ते हो, नादान लड़की हो स्कूल वाली, कैसे जो है उसके पास तो पता नहीं कितनी लड़कियां होंगी। तो सोफी कहती ना उसके पास नहीं है, नो he doesn't have. वही सोफी अपनी कल्पना की उड़ान में है। How could you know that, he jeered. Jeer करना मतलब आ, आ, थोड़ा आ, एक तरीके से चिल्लाना। How could you know that, कैसे तुम आ, आ, कह रहे हो कि उसके पास कोई लड़की नहीं है? जॉफ ने पूछा। तो सोफी क्या कहती है, सुनिए। सोफी से he told me, that's how, उसने मुझे बताया इसीलिए मुझे मालूम है। Can you believe, क्या आप विश्वास कर सकते हैं कि सोफी के पास कैसी आया होगा और उसने बताया होगा, ये बातें हुई होंगी। But the story is very interesting. This is all story about childhood, I mean the adolescent age, जिसको किशोरावस्था कहते हैं, जिसमें हम एक व्यक्ति की पूजा करने लगते हैं, उसके दीवाने हो जाते हैं, उसके पागल हो जाते हैं। सोफी कैसे के लिए दीवानी हो गई थी और ये दीवानेपन का ये उदाहरण है जो यहाँ पे आप सुन रहे हैं। Very interesting talk. Sophie, you are still at school, तुम अभी बच्ची हो, उसके पास तो हजारों लड़कियां होंगी। सोफी कहती ना उसके पास कोई नहीं है। जॉफ कहता तुमको कैसे मालूम? तो सोफी कहती है he told me, उसने मुझे कहा है इसीलिए मुझे मालूम है, that's how. Joff कहता है as if anyone would tell a girl something like that. वो तुम ऐसी बात कर रहे हो मानो uh, कोई बताएगा इस तरह की बातें किसी लड़की को। ऐसा करके जॉफ एक तरीके से मजाक कर रहा है कि अरे सोफी तुम कैसी बात कर रहे हो, क्या कोई लड़का आ, किसी को बताएगा कि मेरा किसी लड़की से संबंध नहीं है, समथिंग लाइक this, इस ढंग की बात बताएगा। सोफी फिर बोलती यस he did, हाँ उसने मुझे बताया है। He is not like that, ये उस ढंग के लड़कों में नहीं है। He is he is quiet, वो चुप रहने वाले लड़कों में, फालतू फालतू पना नहीं करता। He is a quiet type. ऐसा लड़का नहीं है जो बहुत सारी लड़कियों के बीच में घूमे। उसके लिए तो मैं ही एक अकेली लड़की हूँ, उसने बताया। Not as quiet as all that apparently. और फिर उसके बाद जॉब बोलता है, इतना शांत नहीं है जैसा ऊपर दिखाई से, ऊपर से दिखाई देता है। Not as quiet है, अपेरेंटली मतलब ऊपर से जो दिखाई दे। Apparently he is a good boy but inside he is bad. Apparently the shop looks good, बाहर से दुकान अच्छी दिख रही है, अंदर कैसी है नहीं मालूम। Apparently the shop look good but what is there inside God know. So apparently मतलब बाहर से, ऊपर से। Apparently he is a very simple boy but heart inside heart is bad. ऊपर से तो वो अच्छा दिखता है। अपेरेंटली ही टॉक स्वीट, वो ऊपर से तो मीठी मीठी बातें करता है बट अंदर बहुत कड़ुआ है। सो अपेरेंटली का अर्थ होता है ऊपर से, बाहर से। तो जॉब तुरंत कहता है not at quiet at all, तुम जैसा बोल रहे हो कि वो चुप वाला, चुप रहने वाला लड़का है, ऐसा नहीं है, ऊपर से है बस।